नमश्कार दोस्तों देखिए आज हम सिंपल सूट करना सिखा रहे हैं आप लोगों को आप देखिए मैं यह मैंने जो चार मेटर कपड़ा था जितने मैं और सूट की लेंथी उसमें 4 प्लस करके इस सूट की कटिंग कर दूंगी और इसे काट कर बिल्कुल अलग कर दूंगी देखिए कितने ही आसानी से और बिल्कुल सिंपल थरीके से मैं आप लोगों के साथ यह वीडियो शेयर कर रही हूं तो बने रहे हैं और वीडियो को लास्ट तक देखिए यह देखिए जतने हिप्स की हमारी गुलाई होती है उससे मैं दो इंच एक्स्ट्रा इसे इस जितना चाहती का था और सात इंच पर कमर का निजान लगा देती हूं तो यह सूत मैने न सूट का ही नाप लिया था यहां से मैं 1 इंच एक्सट्रा लूंगी और गुलाई कर देगी यह देखिए मैंने यहां 20 2 9 और यह मैंने साड़े 11 इंच लिया है तो इससे मैं फट्ट से सूट कटकर रेडी हो गया है हम जो बिगनर्स होते हैं या चोटी-चोटी जो गलतियां हम करते हैं तो वीडियो को धान से देखिए गान बिल्कुल भी आप भी कुछ भी गलत नहीं होगा और सब कुछ अच्छा ही होगा तो देख लीजिए और ये सिंपल सूट की कटिंग जो हम कर रहे हैं ये देखिए यहां जितना मुझे लंबाई लेनी है न सूट को रेडी करना है वो मैं निशान लगा दूँगी और कमर पे जो ये सिधा निशान लगा रखा है मैंने ये कमर का निशान है ऐसे ही हम दो कपड़े उठा कर निशान लगाएंगे और बीच में इसे जो एक कपड़ा हमें निकालना है उसे मैं निकाल दूँगी और ये देखिए जो एक इंच का निशान लगाया हुआ था उससे मैं आगे की फरंट की गोलाई कर दूँगी और जो मुझे बैक का गला ज्यादा बढ़ा नहीं बनाना तो सरफ पाच इंच का बनाना है त इतना हमें मोड़ना है उतना में निशान लगा दूँगी ये मैंने यहां पर निशान लगाया है तीन इंच का तो तीन इंच का निशान बिल्कुल सीधा लगाना है और ये बाजू की लंबाई है ये देखिए यहां से जितनी आपको गुलाई करनी है उतना निशान लगा तो बने रही है और वीडियो के लाश्ट तक देखिए क्रेटिव लाइफ इतको कल में नई नई आइडियास के साथ और वीडियो को लाइक शेर सस्क्राइब चुरूर कीजिएगा दोस्तों ताकि नई नई वीडियो आने वाली सबसे पहले आप तक हो चलिए बहुत सके लिए पता चल जाएगा कि हमें कितना सिलाई लगाना है तो यह एक तरह का निशान टाइप हो जाता है यह देखिए मैं यहां से आगे कि आत्मों की कटिंग कर दूंगी बिर्कुल सिंपल तरीके से जो मैंने आपको दो के साथ यह वीडियो शेर किया है तो बने रही है और वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिएगा दोस्तों और अपना ख्याल रखिएगा और हमेशा बने रही है हमारे साथ क्रियेटिव लाइफ वीद गोकल में है